जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online study पर। और दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि आज से हमारे चैनल पर स्टार्ट हुई है UP triple S C exam 2022 की पैट की क्लासेस। तो पैट की क्लासेस यहाँ पर हमने स्टार्ट कर दी हैं। पहली क्लास अपलोड हो चुकी है मैथ्स की, आप लोग जाइए और उसको देखिए। और अब रेगुलर बेसिस पर आपको डेली तीन से चार क्लासेस यहाँ पर मिलने वाली हैं हर एक अलग अलग सब्जेक्ट की, क्योंकि जो हमारा लक्ष्य है यहाँ पर दो महीने के अंदर अंदर, यानी कि एग्ज़ाम से पहले पहले आप लोगों का सिलेबस पूरा करवाना, साथ ही साथ जब सिलेबस हमारा पूरा हो जाएगा उसके बाद आप लोगों की प्रैक्टिस यहाँ पर करवाई जाएगी। तो दो सब्जेक्ट यहाँ पर मेरे को मिले हैं जो मैं करवा रहा हूँ आपको। एक तो आपका ये current affairs है, दूसरा है आपका INDIAN_economy। ठीक है दोस्तों, तो current affairs की क्लासेस तो रेगुलर बेसिस पर ही चलने वाली हैं, डेली ही ये आप लोगों को मिलेंगी। दूसरी चीज़ ये है कि कुछ मुख्य मुख्य इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है वो हम यहाँ पर देखेंगे जो भारत के हों और वैश्विक स्तर पर हों, वही करंट अफेयर यहाँ पर पूछा गया है। तो यही दो जो हमारे मेन पॉइंट है, इन दोनों पर ही हम फोकस करेंगे और इन दोनों पर ही काम करेंगे और इनसे रिलेटेड जितने क्वेश्चन डेली के बनेंगे हमारे और उनसे जुड़े हुए जो भी फैक्ट्स बनेंगे वो मैं आप लोगों को वीडियो में कवर कराऊँगा। साथ ही आप लोगों को जो पिछली प्रीवियस कुछ महीने के current affairs हैं उनकी मैं आप लोगों को वीडियोस प्रोवाइड यहाँ पर अलग-अलग दिन करवा दूंगा, क्योंकि उसमें हम ये सोच रहे हैं कि उसको मैं दस से पंद्रह दिन के करंट अफेयर एक साथ, चाहे वो पचास बने सौ बने जो भी बने, वो आप लोगों को प्रोवाइड वहाँ पर करवा दिए जाएंगे। और रेगुलर बेसिस पर जो हमारा आज पच्चीस जुलाई से हमने स्टार्ट किया है वो हमारा जब तक एग्ज़ाम नहीं होता तब तक वो हमारा चलता रहेगा। तो दोस्तों यहाँ से मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आप लोगों का एक भी सवाल जो है वो current affairs से ना छूटे, INDIAN_economy से ना छूटे। पूरा प्रयास है अपनी तरफ से। और फ्री बैचेस भी आप लोगों के लिए स्टार्ट किया गया है यूट्यूब पर पहली बार। पूरा हर एक टॉपिक आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर प्रोवाइड करवाया जा रहा है। तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में, जहाँ पर आप लोगों को करंट अफेयर की आज की जो है क्वेश्चन जो है वो प्रोवाइड हो जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो साथियों, सभी साथी अधिक से अधिक वीडियो को शेयर कर दीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और अपने सभी साथियों तक वीडियो को शेयर करना, क्योंकि जो साथी यहाँ पर पैट की तैयारी कर रहे हैं और उन्हें सही से मैटर नहीं मिल पा रहा है तो हमारे द्वारा यहाँ पर मैटर प्रोवाइड आप लोगों को करवाया जा रहा है। तो VIDHYA CLASSES BIJNOR और ऑनलाइन स्टडी आरजेटी पर आप लोगों को ये दोनों चैनलों पर लेक्चर यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं रेगुलर बेसिस पर, और ऑफलाइन क्लासेस भी VIDHYA CLASSES पर यहाँ पर चल रही है। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन हमारा। थोड़ा सा ये बोर्ड पर मैंने नहीं कराना समझा, क्योंकि आज यहाँ पर अगर आप लोगों को सही से समझ आ जाता है तो आप लोगों को फिर इसी तरीके से करवा दिया जाएगा, और अगर आप लोगों की डिमांड हुई कि बोर्ड पर कराना है तो बोर्ड पर भी आप लोगों को करवा दिया जाएगा। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, देखिए कि हाल ही में आयकर दिवस कब मनाया गया है। ठीक है, आयकर आप लोगों को पता है कि क्या है, आय पर जो कर लगेगा आपका वो आपका आयकर हो जाता है। तो दो हज़ार बाईस की मैं ये बात करूँ तो ये कब मनाया गया, तो चौबीस जुलाई को ये मनाया गया, चौबीस जुलाई दो हज़ार बाईस को ये मनाया गया है। ये दिन देखिए पूछ लेता है आप लोगों से कि आ, कौन सा दिवस कब मनाया जाता है, तो इसकी भी मैं अगर कोशिश करूँगा कि एक आप लोगों को एक पीडीएफ प्रोवाइड आप लोगों को करवा दूँ या एक कोई नोट्स आप लोगों को प्रोवाइड इसके मैं करवा दूंगा टेलीग्राम ग्रुप पर, जिस पर सभी दिन लिखे हुए होंगे कि किस दिन कौन सा दिवस मनाया जाता है, जो मुख्य मुख्य आ सकते हैं हमारे। तो चौबीस जुलाई को ये हमारा मनाया गया आयकर दिवस, और इसे कौन मनाता है, इसे देखिए सीबीटी मनाता है, सीबीडीटी मनाता है इसको कि central board of direct taxes, ये इसको मनाता है। और 1924 में इसकी स्थापना हुई थी, सीबीडीटी की स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है और इसके वर्तमान में जो प्रेसिडेंट है वो है नितिन गुप्ता, ठीक है, नितिन गुप्ता इसके वर्तमान में प्रेसिडेंट है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को इस प्रकार से भी कराने में समझ आ रहा होगा और आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आप लोगों को ये जो पिक आपको दिख रही है ये आपको टेलीग्राम ग्रुप पर वीडियो के तुरंत बाद आप लोगों को मिल जाएगी। आप लोग वहाँ से उठाइए और उसको नोट कीजिए आराम से, और कुछ फैक्ट्स जो हैं वो आप लोग आराम से सुन लीजिए। अगला है, नीरज चोपड़ा ने वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो अभी हाल ही में चर्चा में ये पिछले वर्ष थे 2021 में जिन्होंने गोल्ड मेडल यहाँ पर जीता था नीरज चोपड़ा ने ओलंपिक्स में। तो यहाँ पर इन्होंने एक और मेडल यहाँ पर कल जीता है। कौन सा जीता है? यहाँ पर इन्होंने सिल्वर मेडल यहाँ पर जीता है। और देखिए क्वेश्चन बन सकता है कि कौन सा मेडल जीता है आपका वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप में, तो सिल्वर मेडल जीता है। और कौन सा कितने मीटर में जीता है, तो यहाँ पर 88.13 मीटर में इन्होंने जीता है। 88.13 मीटर भाला इन्होंने फेंका था, जिस पर इन्होंने सिल्वर मेडल ये जीता है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग याद रखना। वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप से जो भी क्वेश्चंस हमारे बनेंगे वो भी आप लोगों को मैं किसी दिन अलग वीडियो में प्रोवाइड कराऊंगा, पर रेगुलर बेसिस पर जो हमारे क्वेश्चंस चल रहे हैं आप लोग इनको प्रैक्टिस करते रहिए, क्योंकि आप एक से दो बार अगर वीडियो देख लोगे तो आप लोगों का क्वेश्चन गलत नहीं होने वाला, इस चीज़ की गारंटी है, अगर आप लोग ध्यान से वीडियो को सुनोगे। तीसरा क्वेश्चन है, टाटा प्रोजेक्ट्स के नए प्रबंधक निदेशक कौन बने हैं? टाटा प्रोजेक्ट्स के, ठीक है, टाटा कंपनी से आप लोग बहुत ही भली भांति वाकिफ़ होंगे, ठीक है दोस्तों। तो इसके नए प्रबंधक निदेशक कौन बने हैं? इसके नए प्रबंधक निदेशक जो बने हैं वो बने हैं विन, विनायक पई जी, ठीक है, विनायक पई, नाम आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। जिस क्वेश्चन से जितना आ रहा है उतना ही आप लोगों को बताया जा रहा है, एडवांस फालतू कुछ नहीं बताया जाएगा, क्योंकि माइंड कंफ्यूज नहीं करना है हमें, हमें सिर्फ आप लोगों को मेन मेन चीज़ें बतानी है। तो टाटा प्रोडक्ट्स के नए प्रबंधक निदेशक बने आपके विनायक पई। और दोस्तों अगला क्वेश्चन अब स्टार्ट करते हैं कि हाल ही में डिसेंट ह्यूमन राइट्स अवार्ड 2022 किस देश के नागरिकों को मिला है या किस देश के नागरिकों ने जीता है? कौन सा डिसेंट ह्यूमन राइट्स अवार्ड 2022? ये आप लोगों को याद रखना है कि डिसेंट ह्यूमन राइट अवार्ड 2022 मिला है यहाँ पर यूक्रेन के नागरिकों को, ठीक है दोस्तों, यूक्रेन के नागरिकों को। ऐसे ही मज़ेदार और ऐसे ही अच्छी वीडियो और अच्छा कंटेंट पाने के लिए आप लोग online study RJT YouTube channel से आज ही जुड़ जाइए और आज ही सब्सक्राइब कीजिए और अपने सभी साथियों तक शेयर कीजिए जो भी साथी पेट की तैयारी यहाँ पर कर रहा है और जिसको कुछ भी बाहर से थोड़ा बहुत समझ नहीं आता है तो बेसिक से यहाँ पर आप लोगों को सारी चीज़ें बताई जाएंगी, आपके डाउट क्लियर यहाँ पर किए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेटीएम पेमेंट सर्विसेज लिमिटेड के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नकुल जैन जी को किया गया है, पेटीएम पेमेंट सर्विसेज लिमिटेड के सीईओ के रूप में। तो ध्यान रखना है, आप पेटीएम के सीईओ नहीं है, आप यहाँ पर देखोगे पेटीएम पेमेंट सर्विसेज लिमिटेड के सीईओ, तो ये हैं आपके नकुल जैन। इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। अगला क्वेश्चन है सिक्स्थ क्वेश्चन हमारा कि किस केंद्रीय मंत्री ने सिविल सेवा परीक्षा सिविल सेवा प्रशिक्षण संस्थानों के लिए राष्ट्रीय मानक लॉन्च किया है। राष्ट्रीय मानक लॉन्च किया है इन्होंने, ठीक है। सिविल सेवा प्रशिक्षण संस्थानों के लिए राष्ट्रीय मानक लॉन्च किया है। ये किया है जितेंद्र सिंह ने, जो कि हमारे वर्तमान में केंद्रीय मंत्री हैं। किस चीज़ के केंद्रीय मंत्री हैं? परमाणु ऊर्जा अंतरिक्ष विभाग के। इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि किस बैंक ने आर एस गांधी को अतिरिक्त स्वतंत्र निर्देशक रूप निदेशक नियुक्त किया है? कौन से बैंक ने किया है? ठीक है, आर एस गांधी को अतिरिक्त स्वतंत्र निदेशक नियुक्त किया है, तो ये किया है आपका येस बैंक ने। ठीक है, ये किया है आपका येस बैंक ने। ठीक है, इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। अब येस बैंक की बात आई है तो येस बैंक की स्थापना कब हुई थी? 2004 में हुई थी। हेडक्वार्टर इसका कहाँ पर है? मुंबई में है। इसके सीईओ कौन है? इसके वर्तमान में सीईओ प्रशांत कुमार है। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एट्थ क्वेश्चन हमारा। आज की वीडियो में दस ही क्वेश्चन लिए गए हैं क्योंकि यही मुझे इंपॉर्टेंट लगे। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो से आप लोगों को और भी ज़्यादा क्वेश्चन मिलने की संभावनाएं हैं। जो जो इंपॉर्टेंट बनेंगे, चाहे वो बीस बने चाहे वो चार ही बने, इंपॉर्टेंट मिलेगा सिर्फ। भारत और किस देश के बीच समुद्री साझेदारी अभ्यास आयोजन हुआ है? समुद्री साझेदारी अभ्यास आयोजित हुआ है, ठीक है, तो ये हुआ है आपका जापान के साथ। भारत और जापान यहाँ पर ये करेगा, ठीक है। अब जापान की बात आई है तो जापान की कैपिटल है आपकी टोक्यो, करेंसी है वहाँ की येन, पीएम वहाँ के हैं फूमियो किशिदा और प्रेसिडेंट है वहाँ के शिंजो आबे, ठीक है। इतना आपको याद रखना है। सिर्फ याद ये रखना है कि समुद्री साझेदारी अभ्यास आयोजित हुआ है जापान और भारत के बीच में, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जनवरी से और जब तक पैट चलेगा तब तक के करंट अफेयर आने की पूरी पूरी संभावना यहाँ पर बनी हुई है। इतन इनके बीच में से तो आना ही आना है। नाइन्थ क्वेश्चन है, किस राज्य ने पर्यटन नीति 2021 की शुरुआत की है? तो ये की है आप लोगों की झारखंड ने। झारखंड ने इसकी शुरुआत की है। अब झारखंड की बात आई है तो कैपिटल है यहाँ की रांची, आप सभी को पता होगा, और सीएम है यहाँ के हेमंत सोरेन, ठीक है। पर्यटन नीति 2021 की शुरुआत की है, ठीक है, ये आप ध्यान रखना, पर्यटन नीति 2021 की शुरुआत की है आपकी झारखंड ने। लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का कि किस देश में से एक दशक बाद पोलियो का पहला मामला दर्ज किया गया है? अब देखिए दशक आप किसको बोलते हो? दशक बोलते हो आप लगभग 10 साल दशक बोलते हो, है ना। तो अमेरिका की ये बात है और अमेरिका के न्यूयॉर्क सिटी में ये मामला दर्ज किया गया है। एक दशक बाद यहाँ पर पोलियो का एक पहला मामला यहाँ पर आया है। इससे पहले इतने सालों तक अभी तक कोई मामला नहीं आया था। अब जब एक दशक निकल चुका है, यानी कि 10 साल बाद यहाँ पर एक मामला ये निकल करके सामने आया है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को आज की वीडियो ये अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज की वीडियो में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आई है, कुछ और इम्प्रूवमेंट मैं यहाँ पर कर सकता हूँ तो वो मैं आप लोगों के लिए करने के लिए तैयार हूँ। तो आप लोग कमेंट ज़रूर करना, आप लोगों की मैं वेट करूँगा और और कुछ अगर चेंजेस मुझे करने चाहिए तो आप लोग ज़रूर बताना। चलिए मिलता हूँ आपसे अब कल के करंट अफेयर में। तब तक के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और सभी पैट के प्लेलिस्ट बन गई है, आप लोग जाइए देखिए। Thank you.